संसद के विशेष सत्र में मोदी सरकार महिला आरक्षण बिल लेकर आई और उसे पारित भी करवा लिया गया, लेकिन इस महिला आरक्षण बिल पर विपक्ष ने कई सवाल उठाए थे और इसे मोदी सरकार का जुमला बताया था। अभी फिर 14 अक्टूबर को चेन्नई में Tamil Nadu के मुख्यमंत्री M K Stalin ने मोदी सरकार को लेकर बड़ी बात कही है। वहीं ये भी बता दिया कि मोदी कब से पूर्व प्रधानमंत्री कहलाएंगे। क्या कुछ कहा है Tamil Nadu के मुख्यमंत्री ने, देखते हैं ये रिपोर्ट। Tamil Nadu के मुख्यमंत्री M K Stalin ने बीते शनिवार को 2024 लोकसभा चुनावों को लेकर बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है कि आम चुनाव के बाद केंद्र से मोदी सरकार की सत्ता जा रही है और इंडिया गठबंधन केंद्र में बहुमत के साथ सरकार बनाएगा। स्टालिन ने कहा कि इंडिया गठबंधन दरअसल महज लोकसभा चुनाव जीतने के लिए नहीं बना है, बल्कि विपक्षी दलों का ये नीतिगत गठबंधन है। इस कारण से साल 2024 के चुनाव में जनता इंडिया गठबंधन को केंद्र की सत्ता में चुनकर भेजेगी और मौजूदा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूर्व प्रधानमंत्री हो जाएंगे। चेन्नई के नंदनम वाईएमसीए मैदान में डीएमके द्वारा आयोजित महिला अधिकार सम्मेलन में बोलते हुए मुख्यमंत्री स्टालिन ने कहा, साल 2024 के चुनाव के बाद मोदी सरकार केंद्र में नहीं रहेगी। इंडिया गठबंधन सिर्फ एक चुनावी गठबंधन नहीं है, बल्कि ये एक नीतिगत गठबंधन है। केंद्र सरकार पिछड़े समुदाय की महिलाओं के खिलाफ एक राजनीतिक साजिश कर रही है। सीएम स्टालिन ने महिला आरक्षण बिल पर कहा, सरकार ने महिलाओं के लिए 33% आरक्षण न देने के मकसद से ये बिल पेश किया और पास कराने के बाद भी जनसंख्या जनगणना और चुनावी परिसीमन का हवाला देते हुए आगे के लिए लटका दिया। स्टालिन ने आगे कहा कि देश के संविधान के अनुसार सभी नागरिकों को सभी धर्मों को समान अधिकार मिलना चाहिए और हमें या उन्हें भी जो चाहिए वो सभी को समान रूप से दिया जाना चाहिए। dblive ki report.